बहुत सारा यूजर का Paytm अकाउंट है और बहुत सारा यूजर का एक यूनिक प्रॉब्लम है, PAN card link another account और अनदर नंबर। नमस्कार, मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं BIKASH TECH। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये जो प्रॉब्लम मैं आप लोगों को इसके पहले बताया हूँ, ये प्रॉब्लम एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, इतना ईजी में आप लोग सॉर्ट आउट नहीं कर पाते हैं। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा एकदम इजी और कौन सा स्टेप आप फॉलो करेंगे तो पर्टिकुलर आपका ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट होगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले आपको क्या करना है, Paytm ऐप को लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद आपको ये प्रोसेस करना है। और ये जो प्रोसेस मैं किया हूँ, हमारा बहुत सारा दोस्त का इस तरह का प्रॉब्लम हुआ था, मैंने एक एक करके सभी का सॉर्ट आउट कर दिए हैं। और ये अकाउंट कुछ दिन पहले इसका सॉर्ट आउट किए हैं, इसलिए ये लाइव प्रूफ के साथ मैं आप लोगों को दिखाऊंगा जो कैसे आप लोगों को सॉर्ट आउट किया है और क्या किए हैं हम लोगों ने। पहले आपको क्या करना है, आपको Paytm कस्टमर केयर में फोन करना है। Paytm कस्टमर केयर में फोन करने के लिए नंबर कौन सा है मैं आपको बताऊंगा। तो ये वाला जो नंबर आप देख रहे हैं, ये वाला नंबर आप इस नंबर पे आपको फ़ोन करना है, जो आप मैं आपको स्क्रीन में दे दूंगा zero one two zero double four five six four five six. इस नंबर पे आपको कॉल करना है। यही है Paytm का नंबर। Paytm कस्टमर केयर में आपको कॉल करना है। कॉल करके सिंपल तरीके से वॉलेट चूज कर लीजिए, नहीं तो बैंक चूज कर लीजिए। बैंक रिलेटेड कोई भी इशू है वो बता दीजिए। जब आप आपका प्रॉब्लम बताएंगे जो हमारा ये प्रॉब्लम हुआ है, इसलिए उधर कॉल करने के बाद आपको लैंग्वेज चूज करना है। लैंग्वेज चूज करने के बाद आपको banking related, savings account related problem choose कर लेना है और एनी अदर इशू चूज कर लीजिएगा। उसके बाद आपका पिन कोड नहीं तो ओटीपी देके एजेंट के साथ आपको बातचीत करना है और बताना है हमारा जो पैन नंबर है वो दूसरी किसी नंबर ने यूज कर रहा है, हमको पता नहीं है। तो ये जब बताएंगे वो लोग एक टिकट रेडी कर देते हैं आपका अकाउंट पे, टिकट जनरेट करता है। तो काम स्टार्ट होता है उधर से, टिकट जनरेट करता है और उधर से आपको सारा कुछ काम करना पड़ता है, बहुत सारा फॉलोअप लेना पड़ेगा। उसके बाद ये प्रॉब्लम आपका सॉर्ट आउट होगा, इतना ईजी में नहीं होगा। जो लोग सोच रहे हैं एक क्लिक में सब कुछ हो जाएगा, दो मिनट के अंदर सब कुछ हो जाएगा, ये नहीं है, लॉन्ग प्रोसेस है। तो अभी मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ, पहले टिकट जनरेट करना है। टिकट जनरेट करने के बाद आपको क्या करना है, Paytm ऐप को ओपन कर लेना है। तो चलिए मैं Paytm ऐप को ओपन कर लेता हूँ। Paytm ऐप जब आप ओपन करेंगे, टिकट जनरेट करने के बाद आपको इधर आ जाना है। इधर हेल्प एंड सपोर्ट वाला ऑप्शन है, इसके बाद नीचे में एक ऑप्शन मिल जाता है हेल्प एंड सपोर्ट। बहुत सारा लोगों का ऊपर में है, बहुत सारे लोगों का नीचे में है। तो चलिए मैं इस ऊपर में है तो मैं हेल्प एंड सपोर्ट में चले जाता हूँ। जाने के बाद इधर आप देखिए ये जो एरो दिखाई दे रहा है ना, व्यू मोड, इधर आपको क्लिक करना है। जब आप इधर क्लिक करेंगे आपका रिसेंट जो टिकट जनरेट हुआ है इधर इस तरफ का रहेगा और इधर आपको क्लिक करना है और इधर आपको मैसेज करना है। आपका जो प्रॉब्लम है अगेन आपको टाइप करके मैसेज करना है। चलिए मैं कैसे इसका सॉर्ट आउट किया हूँ मैं आपको बताता हूँ, जो इसमें लाइव प्रूफ है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत हुआ था।
जिससे मेरा PAN card मैं इसी नंबर पे ऐड कर पाया हूँ। व्यू ऑल पे क्लिक करता हूँ। इसके बाद मेरा बहुत सारा टिकट मैंने जनरेट किया है, इसके रिलेटेड प्रॉब्लम लास्ट में सॉर्ट आउट हुआ है हमारा। दोस्तों ये जो टिकट देख रहे हैं ये टिकट हमने स्टार्टिंग किए थे, इस टिकट से हमने स्टार्टिंग किए थे। हमारा दोस्त इसके पहले बहुत सारा स्टेप लिए थे बट कुछ भी नहीं हुआ है। उसके बाद हमने जब बातचीत किया ये टिकट से हमारा स्टार्टिंग होता है। जब आते हैं इधर देखिए PAN card अपडेट करने के लिए इधर बताया था जो क्लियर PAN card आपका फोटो भेजना है जिसमें आपका एकदम क्लियर फोटो रहे। इधर देख सकते हैं इधर क्या क्या फोटो भेजने के लिए क्या क्या डिटेल्स दे के रखे हैं, टर्म्स एंड कंडीशन जो है ये आपको देना पड़ेगा, ये सब रहेगा। इसके बाद इन्होंने PAN card भेजा, ओके। PAN card भेजने के बाद देखिए इधर जो ये जो मैसेज आया था ये है मेन पॉइंट। देखिए इधर आप देख सकते हैं ये जो PAN card है ये PAN card अलग नंबर में ऐड करके रखे हैं। इन्होंने इन्होंने तो भेजा था PAN card, but PAN card बता रहे हैं ये जो नंबर है एक अलग नंबर है जिसका जो हमारा जो फ्रेंड है ये बहुत पुराना एक नंबर पे केवाईसी था, इसका वोटर आईडी करके दे के रखे थे, बना के रखे थे, बट अभी तो इसका आधार कार्ड देके इन्होंने इस नंबर पे केवाईसी किए हैं और उस नंबर जो था वो खो दिए हैं, तो अभी इस नंबर पे है। इसके बाद देखिए ये लिखे हैं हमारा जो मोबाइल नंबर है ये इस तरफ का लिखे हैं, ओके। इसके बाद उन्होंने PAN card का डिटेल्स अगेन भेजे हैं, बट इधर मैं आपको बताऊंगा ये जो डिटेल्स बताया है ये एक वोटलेट है, मतलब PAN card एक नंबर पे यूज है, आप इस नंबर पे यूज करना चाहते हैं ये पॉसिबल नहीं है। ये, ये पेमेंट बैंक की तरफ से टर्म्स एंड कंडीशन में नहीं आते हैं। इधर बहुत सारा कुछ इन्होंने लिखे हैं, देख सकते हैं ये वोटलेट है। ये ये देखिए आपका मल्टीपल अकाउंट है, इधर जो मैसेज भेजे हैं देख सकते हैं, ये ये जो मैसेज भेजे हैं इस मैसेज पे बताया है जो आपने जो किए हैं ये सही नहीं किए हैं, ये Paytm पेमेंट बैंक के टर्म्स एंड कंडीशन में नहीं आते हैं। आपने एक नया अकाउंट ओपन किया एक अलग नंबर पे और एक अकाउंट किए हैं और एक अलग नंबर पे, यानी मल्टीपल अकाउंट क्रिएट करके रखे, एक वोटर आईडी कार्ड देके एक आधार कार्ड देके, तो इसीलिए ये लिंक हो चुका है। ये दो नंबर दिखा रहा है, देख सकते हैं ये दो नंबर दिखा रहा है अभी। तो अभी ये टर्म्स एंड कंडीशन के अंदर नहीं है, तो ये लोग इसलिए आपका जो वॉलेट है फ्रीज करके रख दिए हैं, मतलब हमारा जो फ्रेंड है फ्रेंड का वॉलेट फ्रीज करके रख दिए हैं। इसके बाद देखिए हमने बताया जो इस नंबर जो है इस नंबर को क्लोज करने के लिए बताया है, ये डॉक्यूमेंट शेयर किए हैं, ये सब बताया है, ऐसे देख सकते हैं डॉक्यूमेंट शेयर किए हैं, इस तरफ से बताया है। इसके बाद देखिए ये जो केस है फॉरवर्ड करेगा और कुछ टाइम के बाद अगेन बैक आएगा, ये इधर बताया है। As per disturb your call, इस इस तरफ का इन्होंने बताया किसी स्टाफ के साथ, उन्होंने कुछ स्टाफ के साथ बातचीत की है। इसके बाद बताया है देखिए जो मेन पॉइंट पे आए हैं, जो आपका वो अकाउंट ब्लॉक करने के लिए आपको सही तरीके से डॉक्यूमेंट भेजना पड़ेगा। बहुत दिन के बाद, बहुत मैसेज करने के बाद ये जो फॉर्मेट है ये फॉर्मेट सही नहीं होगा तो आपका ये जो है रिजेक्ट हो जाएगा। मेन पॉइंट ये है। अभी फोटो में आ चुके हैं तो आपका जो केस है सॉर्ट आउट होने वाले हैं। डेट मतलब आपका जो कोई भी केवाईसी डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है इधर देना है, और जिसमें डेट ऑफ बर्थ सही तरीके से दिखाए और आपका जो आइडेंटिटी प्रूफ है आइडेंटिटी प्रूफ का लास्ट चार अंक दिखाए, लास्ट चार अंक, और नहीं तो फास्ट चार अंक ये आपको दिखाना चाहिए। ओके, नहीं तो आपका जो है ये जो प्रॉब्लम हो सकता है। बट इधर देखिए ये मेरे को बताया था लास्ट का चार अंक इधर देना है, ओनली लास्ट का चार अंक देना है। आधार कार्ड दे रहे हैं तो आधार कार्ड का लास्ट का चार अंक दिखा देना, उसके बाद बाकी सब कागज रख देना। मैं मान लीजिए मेरा एक ये, ये कार्ड मैंने हाथ के में पकड़ के रखे हैं, तो सिर्फ ये इधर भी नंबर है बट मेरे को इतना तक रखना है, इतना तक ओनली चार अंक दिखाई देना चाहिए। और हाथ में ऐसे पकड़ के रखिए आपका फेस और दोनों से अच्छे तरीके से आए। मैं आपको एग्जांपल फोटो दिखाता हूँ जरूर, इस फोन से मैं आपको ले, लेके दिखाऊंगा। दोस्तों ये जो फोटो हमारा दोस्त का फोटो है, बहुत टाइम के बाद मेरे को मिला है। देखिए ये फोटो में जो बताया गया था उन्होंने as per terms and condition बताया था, जिस दिन का फोटो आप खींच रहे हैं उस दिन का आपको एक व्हाइट पेपर पे लिखना है, उसके साथ आपका डॉक्यूमेंट्स कोई भी एक केवाईसी डॉक्यूमेंट्स देना है और उसका लास्ट चार अंक दिखाई दे और बाकी सब नहीं दिखाई दे। तो हमने ये फोटो खींचा था, बट मैं इसको जूम करके दिखाऊंगा ना, देख सकते हैं इधर प्रॉपर तरीके से दिखाई दे रहे हैं, ये प्रॉपर तरीके से नहीं दिखाई देगा। तो आपका ये जो है, ये जो नाम सही तरीके से नहीं आ रहा है, ये जो नाम देख रहे हैं जूम करने के बाद भी सही आ रहा है, तब ये आपका रिजेक्ट हो जाएगा। बार बार बताएगा डॉक्यूमेंट्स अगेन भेजिए, डॉक्यूमेंट्स अगेन भेजिए। हमारा दोस्त बहुत सारा फोटो डाले हैं बट नहीं हुआ है। मैंने एक बार इसका फोटो डाल के दिए थे, काम हो गए हैं, क्योंकि इसमें सारा जूम करने से इधर इसका नाम, डेट ऑफ बर्थ सारा कुछ पता लग रहा है। इसके बाद इधर देख सकते हैं ये जो लास्ट चार अंक ओनली ओनली दिखाई दे रहा है, इसके साथ इसका फेस भी आ रहा है क्लियर तरीके से और इसके साथ ये जो डेट है डेट भी दिखाई दे रहा है। तो मैं इधर मैं आप लोगों को अगेन चैट पे चले जाता हूँ। ये देख सकते हैं इन्होंने क्या किया था, डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दिए थे। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद देखिए सही तरीके से नहीं हुआ, अगेन बोला है डॉक्यूमेंट्स देने के लिए, तो अगेन इन्होंने डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए थे, डॉक्यूमेंट्स सही नहीं हुआ, मतलब अगेन इन्होंने अपलोड किए थे। अपलोड करने के बाद लास्ट का जो है मैंने फोटो दिया था, जो वाला फोटो आप लोगों को दिखाया, वो वाला फोटो देने के बाद इसका जो प्रॉब्लम है सॉर्ट आउट हुआ। इसके बाद देखिए इनको बताया गया था जो आपका जो वाला सेविंग्स अकाउंट है वो बंद कर दिया जाएगा। मैं आई, मैंने लिखा है I agree. इसके बाद देखिए इन्होंने कुछ मैसेज भेजा कोऑपरेट करने के लिए थैंक्स जनाया। इसके बाद देखिए ये जो प्रॉब्लम है सॉर्ट आउट हो गया था। मैं आपको दिखाता हूँ, अभी बैक करता हूँ। अभी ये देखिए जो पुराना वाला जो उस अकाउंट में जो पैसा था वो पैसा अकाउंट में पैसा लेने के लिए उन्होंने मैसेज भी किया था, एक नया टिकट जनरेट किया था। एक कॉल आपके पास आएगा वेरिफिकेशन के लिए, वो कॉल आपको जरूर उठाना है, आपके बारे में डिटेल्स जानेगा। जो बैलेंस था वो बैलेंस इधर ऐड करना था, इसीलिए देखिए ये जो एक सौ पचास रुपया, एक सौ पचास रुपया इनका अकाउंट में आ चुका था, क्योंकि जो पुराना अकाउंट है उस अकाउंट में रह गया था। तो एक सौ पचास रुपया इन्होंने इनको दे दिए गए हैं। इसके साथ मैं आपको बताता हूँ, ये देखिए, hi as per your request your Paytm register mobile number last में nine seven three seven has been close us, मतलब ये जो अकाउंट है ये बंद कर दिया गया है और आपका जो, जो PAN card है वो लिंक कर दिया गया है। तो मैं आपको दिखाता हूँ अभी जो इसका अकाउंट लिंक हो चुका है। मैं इधर चले जाऊंगा केवाईसी में, इसके बाद केवाईसी वेरीफाई में जाना है। इधर देख सकते हैं केवाईसी डिटेल्स में जाने के बाद देखिए इधर PAN card का जो नंबर है इधर देख सकते हैं, इधर PAN card का नंबर ऑलरेडी लिंक है। जिसका PAN card का नंबर लिंक नहीं होगा इधर नहीं रहेगा, इधर PAN card का नंबर लिंक हो चुका है। तो दोस्तों इसी तरफ से आप अपना PAN card लिंक कर सकते हैं, बट मैं आपको जो टिप्स बताया उस तरफ से डायरेक्ट फॉलो करिए, फोटो को सही तरीके से खींचिए, सही तरीके से बातचीत करिए। पांच से दस दिन तक आपको ये फॉलोअप लेना है। फॉलोअप लेने के बाद आपका जो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा। इसके बाद आपका नियरेस्ट, ये जब लिंक हो जाएगा आपका नियरेस्ट केवाईसी पॉइंट में जाके फिंगरप्रिंट लगा के केवाईसी कर लीजिए।
उसके बाद आपका घर में एक लेटर आ जाएगा जो आप स्कैन करके आपका एड्रेस को वेरीफाई कर लेंगे, तब आपका अकाउंट पूरा लिमिट के साथ बढ़ जाएगा और आप बहुत आराम से आप Paytm अकाउंट को जितना भी सारा सर्विस एंजॉय कर सकते हैं। इसी तरफ से आपका Paytm अकाउंट का PAN card लिंक कर सकते हैं। बस इतना ही। मैं आप लोगों को जितना तक जानता हूँ, जिस तरफ से मैं प्रॉब्लम सॉर्ट आउट किया हूँ, डायरेक्टली लाइव दिखाया हूँ, उसके साथ बता दिया हूँ। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अच्छा रहिए, नमस्ते।